Hello everyone, NK education channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। नियोजित शिक्षकों की सक्षमता परीक्षा की तिथि और उसका सिलेबस सभी डिसाइड हो गया है। आप देख रहे होंगे ये बिहार का बीएसईबी की हमने इस वेबसाइट से इसको निकाला हुआ है, जिसमें आपकी सक्षमता परीक्षा, उसके सिलेबस, कब आपकी सक्षमता परीक्षा होगी, ये सभी जानकारियाँ इसमें दी गई हैं और आपको जो विशेष प्रशिक्षण दिया जाएगा उसके बारे में भी। इस सब बातों के बारे में हम डिटेल में बातें करेंगे। उससे पहले हम आपसे एक रिक्वेस्ट कर लेते हैं कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, सो दैट आपको अपडेट रहे जब भी आपके सक्षमता परीक्षा या आपके राज्यकर्मी रिलेटेड कोई भी अपडेट आए तो आप उससे अपडेट हो सकें। और प्लीज़ बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन के माध्यम से आप अपडेट हो सकें। और एक अगर वीडियो आपको अच्छा और इन्फॉर्मेटिव लगता है तो साथ में लाइक ज़रूर किया करें। तो चलो फ्रेंड्स अब आगे शुरू करते हैं, जिसमें आप देख रहे होंगे कि परीक्षा का नाम ये हमने बीएसईबी की वेबसाइट से, ऑफिशियल वेबसाइट से लिया हुआ है, जिसमें परीक्षा का नाम लिखा हुआ है सक्षमता परीक्षा एजेंसी। इससे पहली वाली वीडियो में हमने बता ही दिया था कि जो एजेंसी का सिलेक्शन हुआ है वो बीएसईबी पटना यानी कि बिहार बोर्ड है, उसके माध्यम से ही आपकी सक्षमता परीक्षा ली जाएगी। वर्ष 2024 आवेदन आरंभ होने की तिथि, ये जो आपकी प्रक्रिया शुरू होगी वो last week of January, first week of February. तो इन्होंने संभावित बताई है कि पूरी कोशिश तो रहेगी कि लास्ट वीक ऑफ जनवरी का हो, लेकिन फर्स्ट वीक फरवरी का भी हो सकता है, क्योंकि सर्दी बहुत ज़्यादा है और भी कोई अगर इश्यू हो जाता है लास्ट वीक में नहीं हो पाता है जनवरी के, तो फर्स्ट वीक फरवरी का होगा। आवेदन की अंतिम तिथि अभी इन्होंने अपनी इस पर शो नहीं की है, ब्लैंक है। और आगे है सक्षमता परीक्षा की तिथि, जो किस दिन होगी आपकी सक्षमता परीक्षा, वो भी इसमें लिखा हुआ है लास्ट वीक ऑफ फरवरी, यानी कि आपके फर्स्ट लास्ट वीक जनवरी या फर्स्ट वीक फेब में तो आपका आवेदन प्रारंभ हो जाएगा। और जो परीक्षा की जो तिथि होगी वो होगी आपका लास्ट वीक ऑफ फरवरी 2024, क्योंकि अभी बोर्ड परीक्षाएं वो खत्म हो जाएंगी तो लास्ट वीक ऑफ फरवरी 2024 में आपकी सक्षमता परीक्षा हो जाएगी। अगर कोई भी टेक्निकल इशू या कोई अन्य व्यवधान आता है तो ज़्यादा से ज़्यादा ये मार्च तक चला जाएगा आपका, उससे ज़्यादा नहीं जाएगा। बाकी ऑफिशियल वेबसाइट आपका यहाँ पे लिखा ही हुआ है, ये पूरा डिटेल हो गया आपका, जिसमें ये यहाँ पर आप देख लें, ये हमने इसी साइट से लिया हुआ है। और आगे जो आपके प्रशिक्षण से रिलेटेड न्यूज़ है वो ये है आज की विशेष न्यूज़ में जो आया है कि बीपीएससी से दूसरे चरण में नियुक्त छत्तीस हज़ार शिक्षकों का प्रशिक्षण का काम पूरा हो गया है। अब ये तो वो थे जिनका चयन बीपीएससी में हो गया, बाकी बचे दूसरे चरण के अड़तीस हज़ार का प्रशिक्षण एक माह में पूरा हो जाएगा। एससीईआरटी के निदेशक सज्जन आर ने बताया कि नए शिक्षकों को पूरी तरह आवासीय प्रशिक्षण दिया जा रहा है। तो सभी को आवासीय प्रशिक्षण चल रहा है, ये आप सभी को पता है। प्रशिक्षण में बच्चों को पढ़ाने के तरीके, स्कूल का संचालन, बच्चों से कैसे बात करनी है आदि चीज़ों की जानकारी दी जा रही है। तो जिन्होंने बीपीएससी क्लियर कर लिया है उनका जो प्रशिक्षण है वो पूर्ण हो चुका है। और साथ में ज़िले की जो बात है, ये बात है कि उनका जिला ना बदला जाए। नियोजित शिक्षकों ने डिमांड रखी है कि उनका जिला जब आवंटन किया जाए तो कम से कम जिला ना बदला जाए। तो इस पर विचार चल रहा है, जैसे ही कोई अपडेट आएगा हम अपनी वीडियो के माध्यम से आपको तुरंत बताएँगे। फिलहाल इसमें जो और न्यूज़ आई है वो ये है कि आपको उसमें जो आपका आवासीय प्रशिक्षण होगा उसमें बच्चों को कैसे पढ़ाना है, स्कूल का संचालन कैसे करना है, बच्चों से कैसे बात करनी है, बच्चे कैसे सहज हो सक हो सकते हैं आदि चीज़ों की जानकारी दी जा रही है। बीपीएससी से दूसरे चरण में नियुक्त शिक्षकों का प्रशिक्षण एक माह में खत्म हो जाएगा। बाद में नियोजित शिक्षकों को भी पंद्रह दिन की विशेष प्रशिक्षण देने की बात चल रही है। तो उनका एक माह में खत्म होने जा रहा है, जिनका बीपीएससी से जो बिल्कुल फ्रेशर्स थे उनका एक माह में खत्म हो जाएगा। एंड then आपका होगा जो कि पंद्रह दिनों का प्रशिक्षण होगा, आपका विशेष पंद्रह दिन का प्रशिक्षण होने वाला है आप लोगों का। तो ये तो होगी प्रशिक्षण से रिलेटेड बातें। बाकी जो इसके सिलेबस की बातें हैं ये इन्होंने वेबसाइट पर अभी नहीं डाला है, लेकिन जो अभी हमें सूत्रों से पता चल रहा है कि जो आपका सिलेबस होने वाला है वो सिलेबस आप जिस क्लास को पढ़ाते हैं उसके अकॉर्डिंग होने वाला है। मान लीजिए जैसे आप six to class six to class यहाँ पर आप पढ़ाते हैं सिक्स टू एट तक का, तो इसमें जितना भी सिलेबस सिक्स टू एट का है वो आपको आना ही चाहिए इस प्रकार से। बाकी तो जो चीज़ें होती हैं, ईवीएस है, मेंटल एबिलिटी है, इस तरीके की जो परीक्षाओं में दी जाती हैं उस प्रकार का सुनने को आ रहा है, लेकिन जो आप क्लास पढ़ा रहे हैं उससे बाहर तो नहीं आना, उससे रिलेटेड जरूर आएगा ऐसा बताया जा रहा है। इसलिए आप ध्यान रखिएगा कि जो क्लासेस आप पढ़ाते हैं और जिस विषय के आप हैं उस पर आपका कमांड होना चाहिए, जो क्लासेस आप पढ़ा रहे हैं तो उससे ही रिलेटेड आएगा, उससे अदर नहीं आने वाला। बाकी जब ऑफिशियली बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि ये आपका सिलेबस है वो हम वीडियो के साथ आपको बता देंगे, और जैसे भी आगे की जो भी अपडेट होगी अपने वीडियो के माध्यम से हम आपको बताते रहेंगे। सो इसलिए प्लीज़ आप हमारे चैनल के साथ बने रहिएगा वीडियो को अंत तक देखने के लिए। Thank you and thanks for watching.